नमस्कार, Ncert history की सीरीज में मैं Dushyant Singh एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। इसके साथ साथ आपकी तैयारी भी बहुत ही बढ़िया तरीके से चल रही होगी। Ncert history class 6 का यह लास्ट चैप्टर है, इसी के साथ में क्लास 6 की बुक आपकी कंप्लीट हो जाएगी। कल से हम क्लास 7 की हिस्ट्री की बुक को स्टार्ट कर देंगे। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है इमारतें, चित्र तथा किताबें। देखिए, बेशक आप 6 क्लास की बुक पढ़ रहे हैं, इस बात को आपको समझना है। कभी-कभी हम लोग जो छोटी-मोटी चीज़ों को इग्नोर करते हुए चले जाते हैं, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि इस चैप्टर में जो चीज़ें दी हुई हैं इससे प्री में नहीं, पीसीएस मेंस और यूपीएससी मेंस तक के क्वेश्चन यहाँ से पूछे गए हैं। इनमें काफ़ी सारी चीज़ें आपको ऐसी मिलेंगी जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। ठीक है, विशेष रूप से जैसे मैंने यहाँ पर स्तूप की संरचना को आपको दिखाया है। ठीक है, स्तूप बना करके मैंने आपको बताया स्तूप का स्ट्रक्चर किस तरीके से होता था, क्या-क्या उसके पार्ट होते थे। ये art and culture का पार्ट जो है यहाँ से आपके लिए बन सकता है। तो इन सारी चीज़ों को बहुत अच्छी तरीके से आपको समझना है और इसी तरीके से अपना प्यार, सपोर्ट और विश्वास बनाए रखना है। लगातार यहाँ से आपको पीसीएस 2024 के लिए चीज़ें मिलती रहेंगी और मैं आपको ये विश्वास दिलाता हूँ 2024 से यानी प्री का जो टाइम होगा, प्री से पहले पहले आपको मैं प्री और मेंस का पूरा का पूरा सिलेबस यहाँ से कंप्लीट करा दूंगा। केवल Ncert नहीं, Ncert प्लस स्टैंडर्ड बुक सारी की सारी आपको यहाँ से मिल जाएंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले धातु विज्ञान क्या है इसको समझते हैं, क्योंकि यहाँ पर हम बात करेंगे किसकी, इमारतों की बात करेंगे। इमारतों में जैसे मेहरौली लौह स्तंभ आता है, जो आज के टाइम में भी बड़ा आश्चर्य का विषय है कि इतने पहले बना हुआ लौह स्तंभ किस तरीके से डिजाइन किया होगा, किस तरीके से बनाया गया होगा कि आज तक उसमें जंग नहीं लगी है। तो यहाँ पर धातु विज्ञान को समझना जरूरी है। तो धातु विज्ञान के बारे में पढ़ते हैं कि प्राचीन भारतीय धातु वैज्ञानिकों ने विश्व धातु विज्ञान के क्षेत्र में बहुत कंट्रीब्यूशन दिया है, बहुत बड़ा योगदान दिया है। पुरातात्विक खुदाई ने यह दर्शाया है कि हड़प्पा के निवासी जो थे वे कुशल प्रकार के शिल्पी थे। उन्हें तांबे के धातु कर्म की जानकारी थी, धातु के शोधन की जानकारी थी। इसके अलावा वो अलॉय बनाना जानते थे, मिश्र धातु बनाना जानते थे। उन्होंने तांबे और टिन को मिलाकर के कांसे का भी निर्माण करना सीख लिया था। तो जहां हड़प्पावासी कांस्य युग से जुड़े थे, वहीं उनके जो उत्तराधिकारी थे, मतलब उनके बाद का जो समय है, हड़प्पा सभ्यता के बाद का जो समय है, वह लौह युग से संबंधित है। जैसा कि मैंने आपको पहले भी कई बार बताया है कि हड़प्पा सभ्यता में तांबे का लोगों को जानकारी थी, टिन के बारे में लोगों को जानकारी थी, कांसे के बारे में भी लोगों को जानकारी थी, लेकिन पूरी हड़प्पा सिविलाइजेशन में लोहे का किसी को कोई ज्ञान नहीं था। लोहे का जो आविष्कार होता है या लोहे का जो प्रयोग स्टार्ट होता है वो हड़प्पा के बाद में स्टार्ट होता है। तो भारत जो है वो अत्यंत विकसित किस्म के लोहे का निर्माण करता था, जिसमें खोटा लोहा, पिटवा पिटवा लोहा, ढलवा लोहा, इस तरीके के लोहे जो है भारत में बनाए जाते थे। तो यहां से आता है सबसे पहले मेहरौली लौह स्तंभ। ठीक है, तो मेहरौली लौह स्तंभ ये कहाँ पे है? ये आपका कुतुब मीनार परिसर में है, दिल्ली में अवस्थित है। लगभग 1500 वर्ष पहले इसका निर्माण किया गया था। इसकी ऊंचाई 7.2 मीटर है, वजन इसका 3 टन से ज्यादा है। ठीक है, और इस पर क्या जानकारी मिलती है? इस पर चंद्र नामक शासक का उल्लेख है, जिसका जो रेफरेंस इतिहासकार लगाते हैं वो संभवतः उसको मानते हैं ये गुप्त वंश से संबंधित रहा होगा, गुप्त वंश से रिलेटेड रहा होगा। स्तूप क्या होता है? स्तूप किसको कहते हैं? स्तूप का शाब्दिक अर्थ होता है टीला, ठीक है। और स्तूपों के निर्माण की जो प्रक्रिया थी वो स्टार्ट होती है 2300 साल पहले, 2300 वर्ष पहले स्तूप निर्माण की जो प्रक्रिया है वो स्टार्ट हुई थी। तो ये जो डायग्राम आपको दिख रहा है इसको मैं आपको बाद में समझाऊंगा, पहले इसके बारे में जानकारी समझते हैं। स्तूप के अंदर एक डिब्बानुमा आकृति होती थी जिसको बोलते थे धातु मंजूषा, ठीक है। स्तूप के अंदर क्या होता था? एक डिब्बानुमा आकृति होती थी जिसको धातु मंजूषा कहते थे। ये धातु मंजूषा किस काम में आती थी, क्या इसका यूज होता था? धातु मंजूषा में महात्मा बुद्ध या उनके जितने भी फॉलोअर होते थे, उनके उपदेशों को मानने वाले लोग होते थे, अनुयायी जो उनके होते थे, उनके अवशेष, अवशेषों में जैसे आदमी की मृत्यु हो जाती तो उसके बाद में उसके दांत बचते हैं, कुछ हड्डी, राख वगैरह, जो भी उनके बॉडी के पार्टिकल होते हैं, जो भी उसके बॉडी के अवशेष होते थे, या उनके द्वारा यूज की हुई कोई चीज होती थी, वो उस धातु मंजूषा में रखी जाती थी, फिर उसके ऊपर स्तूप का निर्माण किया जाता था। तो यहाँ से आपको एक चीज समझ में आ गई, जब स्तूप बनाए जाते थे तो स्तूप के अंदर जो एक आकृति होती थी, विशेष प्रकार की डिब्बे नुमा आकृति होती थी, उसमें धातु मंजूषा उसको कहा जाता था। और धातु मंजूषा में बुद्ध या उनके जितने भी फॉलोअर होते थे उनके प्रतीक स्वरूप उनके शरीर का कोई अवशेष जैसे दांत, हड्डी, राख या उनके द्वारा यूज की गई किसी चीज को वहां पर रख दिया जाता था। उसके बाद में फिर उसके ऊपर स्तूप का निर्माण किया जाता था। प्रारंभिक स्टेज में जब स्तूप बनाए जाते थे तो धातु मंजूषा के ऊपर रखा मिट्टी का टीला नुमा आकृति इसकी होती थी। जैसे जैसे आगे समय गुजरता गया तो स्तूपों की जो निर्माण प्रक्रिया थी उसमें काफी सारे परिवर्तन देखने को मिले थे। ये जो स्तूप आपको यहाँ पर इमेज में दिखाई दे रहा है, जो डायग्राम आपको स्तूप का दिखाई दे रहा है, ये कहीं ना कहीं आप इसको सांची के स्तूप का प्रतिरूप मान सकते हैं, जो कि काफी विकसित अवस्था में बनाया गया था। मतलब स्टार्टिंग में जो स्तूप, स्तूप बनाए जाते थे वो केवल कह सकते हैं साधारण से स्तूप होते थे, ठीक है। जैसे धातु मंजूषा, धातु मंजूषा जैसे कोई धातु मंजूषा हो गई, यहाँ पर बुद्ध के या बुद्ध के अनुयायियों के कोई अवशेष हो गए, इसके ऊपर एक टीला टाइप का बना दिया, बस इस तरह से, ठीक है। तो ये जो है प्रारंभिक स्तूप हुआ करते थे। धीरे धीरे जैसे अन्य शासक आते चले गए, उन शासकों ने इनका थोड़ा पुनरुद्धार कराना स्टार्ट किया, इनको थोड़ा सा और कह सकते हैं अट्रैक्टिव तरीके से बनाना स्टार्ट किया। तो इसका एक बहुत अच्छा उदाहरण मिलता है आपको सांची का स्तूप, ठीक है। तो इन स्तूपों में क्या-क्या इनके पार्ट होते थे, किस-किस तरीके से बनाए जा सकते थे, उनको देखते हैं। तो सबसे पहले देखिए, ये जो आपको दो चीज़ें दिखाई दे रही हैं, एक इधर आपको दिखाई दे रहा है, एक आपको इधर दिखाई दे रहा है, एक आपको ये सामने दिखाई दे रहा है, ये होता था तोरण। इसको क्या बोलते थे? तोरण। तोरण का मतलब आप समझ सकते हैं मुख्य द्वार, ठीक है। जैसे स्तूप है, आप ये इमेजिन करके देखिए कि जैसे तीन द्वार आपको दिखाई दे रहे हैं, एक लेफ्ट में, एक राइट में, एक राइट में हो गया, एक लेफ्ट में होगा, एक आपको फ्रंट पे हो गया, इसके पीछे भी एक गेट होगा, ठीक है, वो भी एक तोरण होगा। तो इस तरीके के तोरण होते थे जहां से कह सकते हैं लोग इसमें प्रवेश करते थे। इन तोरणों से लगी हुई चारों तरफ गोल वेदिका होती थी। वेदिका का मतलब जैसे आज के टाइम पर आज अपने घरों में जो रेलिंग लगवाते हैं ना, तो वो तो वेदिका का मतलब होता है सर्कुलर रेलिंग, वृत्ताकार जो रेलिंग टाइप की होती थी, चारों तरफ स्तूप के वो है बनाई जाती थी। तो ये वेदिका होती थी। बाकी तोरण आप समझ चुके हैं, तोरण का मतलब मुख्य द्वार, ठीक है, और वेदिका मतलब रेलिंग चारों तरफ की। अब इससे थोड़ा ऊपर बढ़ते हैं। एक रेलिंग जिस तरीके से नीचे लगाई जाती थी, ऐसी ही एक रेलिंग इसके ऊपर होती थी, ठीक है। और रेलिंग और जो आपको ये गुंबद टाइप का दिखाई दे रहा है, इसके बीच में गैप हो जाता, गैप होता था ताकि लोग यहाँ पर इसकी परिक्रमा कर सकें, ठीक है। ये जो आपको रेलिंग दिखाई दे रही है, इसके और ये जो गुंबद इसके बीच में बना हुआ है, ये दरअसल क्योंकि इमेज है, थ्री डी इमेज तो है नहीं, मैंने हाथ से बनाई है, तो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि ये बिल्कुल ऐसे सटा हुआ नहीं है। ये रेलिंग और ये जो गुंबद आपको दिखाई दे रही है, ये गुंबद गोल रेलिंग के बिल्कुल बीच में है। इमेजिनेशन करिए, रेलिंग गोल है और गोल रेलिंग के बीच में ये गुंबद नुमा आकृति है, तो गुंबद और रेलिंग के बीच में गैप होगा, तो उस गैप में लोग क्या करते थे, परिक्रमा लगाते थे। तो इसी पथ को जिस पर लोग इस गुंबद की परिक्रमा करते थे, इसको बोलते थे प्रदक्षिणा पथ, ठीक है। तो यहाँ पर दो प्रदक्षिणा पथ होते थे, दो प्रदक्षिणा पथ होते थे। जैसी सिचुएशन ऊपर आपको दिखाई दे रही है, ठीक ठीक वही स्थिति नीचे होती थी, यानी ये नीचे वाली रेलिंग और ये जो गुंबद दिख रहा है आपको, इसके बीच में गैप होता था, तो यहाँ पर लोग इसकी परिक्रमा करते थे। और ऊपर जो रेलिंग है और जो आपका गुंबद है, इसके बीच में भी गैप होता था, ऊपर भी लोग परिक्रमा या टहला टहली या चहलकदमी जो है वो करते रहते थे। तो ऊपर वाला जो पथ था उसको बोलते थे ऊपरी प्रदक्षिणा पथ, नीचे वाले को बोलते हैं निचला प्रदक्षिणा पथ, ठीक है। तो ये चीज़ आपको समझ में आ गई। अब ये दो चीज़ें आपको दिखाई दे रही हैं साइड से, ये है सोपान। सोपान का मतलब स्टेयरवे, मतलब सीढ़ियां आप मान सकते हैं, यानी नीचे से आप जब चढ़ के जाएंगे, ऊपर चढ़ने के लिए जो स्थान होगा, यहाँ से निचले प्रदक्षिणा पथ से आप ऊपर की तरफ चढ़ेंगे तो यहाँ से सीढ़ियाँ होती थी और इन सीढ़ियों के सहारे लोग ऊपरी प्रदक्षिणा पथ तक जाते थे, फिर वहां पर जो है इसकी परिक्रमा करते थे। ये जो गुंबद नुमा आकृति है इसको कहा जाता था अंड, ठीक है। ये जो गुंबद नुमा आकृति है इसको अंड कहा जाता था। अब जो सबसे ऊपर टॉप पर आपको ये जो दिखाई दे रहा है इसको छत्रावली कहते थे। इसके नीचे की जो रेलिंग नुमा आकृति है इसको हर्मिका बोलते थे, ठीक है। तो ये सारा जो है नाम आपको याद रखना है, ये आपके आर्ट और कल्चर यानी कला संस्कृति वाले पार्ट में आपके काम आ सकता है। सांची का स्तूप जो कि मध्य प्रदेश में, सांची कहाँ पे पड़ता है, मध्य प्रदेश में पड़ता है। इसमें ईंटों का जो यूज किया गया, वर्तमान समय में जब सांची के स्तूप में आप घूमने जाएंगे तो वहाँ पर ईंटों की प्रतिकृतियां आपको देखने को मिलेंगी। तो ईंटों का प्रयोग यहाँ पर संभवतः अशोक के समय में हुआ, जबकि इसमें जो रेलिंग वगैरह लगाई गई हैं या इसके जो प्रवेश द्वार हैं तोरण, ये इसके बाद के शासकों के द्वारा जोड़े गए, ठीक है। यानी इससे पहले जैसे कि हमने स्टार्टिंग में पढ़ा था कि स्टार्टिंग में जो स्तूप बनाए जाते थे उसमें बहुत ज़्यादा जो है क्रिएटिविटी का यूज नहीं किया जाता था, सिंपल सा एक स्तूप बना दिया जाता था, धातु मंजूसा के ऊपर एक टीलानुमा आकृति बना दी जाती थी।
जैसे जैसे बाद के शासक आए, जैसे कि यहाँ पर आपको देखने को मिल ही रहा है कि अशोक के समय में सांची के स्तूप में ईंटों का यूज़ हुआ, लेकिन इसके टाइम पर यहाँ रेलिंग और तोरण नहीं बनाए गए। फिर अशोक के बाद में जो अन्य शासक आए होंगे और किसी ने वहाँ पर रेलिंग की व्यवस्था करवा दी, फिर आगे चल के किसी ने वहाँ पर तोरण बना दिए, प्रवेश द्वार बना दिए, है ना। तो इस तरीके से धीरे धीरे इन स्तूपों का क्या होता गया, विकास होता गया। अमरावती स्तूप का नाम आता है, ये कहाँ पे है? आंध्र प्रदेश में। ये किसके द्वारा बनवाया गया था? अशोक के द्वारा बनवाया गया था। और इसमें सजावट के लिए शिला चित्र भी हैं, मतलब जो शिला यानी जो चट्टाने हैं या जिन पत्थरों का यूज यहाँ पे होता है, वहाँ पर बहुत सारे चित्र भी बनाए गए हैं इसको सजाने के लिए। अमरावती स्तूप की यहाँ पे बात हो रही है, याद रखिएगा। इस काल में कुछ आरंभिक हिंदू मंदिरों का भी निर्माण हुआ था। और हिंदू मंदिरों में भी स्टार्टिंग में क्या होता था कि बहुत ज़्यादा इनमें भी क्रिएटिविटी नहीं होती थी, तो धीरे धीरे वर्तमान समय में जो आज मंदिर देखते हैं आप, जैसे कि एक गर्भगृह होता है। गर्भगृह का मतलब क्या है कि जहाँ पर विशेष रूप से जैसे मैं शिव जी के शिवलिंग की बात करूं तो जो भी मंदिर का जो सेंटर पॉइंट होता है, बीच वाला हिस्सा होता है, वहाँ पर जो है शिवलिंग की स्थापना की जाती है। और उस जगह पर जो शिवलिंग का स्थापित किया जाता है, शिवलिंग को स्थापित किया जाता है, उसके ऊपर एक गुंबद नुमा आकृति होती है, ठीक है, ऐसे ऊपर के, तो वो शिखर हो जाता है ऊपर की तरफ। तो गर्भगृह क्या होता था, मंदिर का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता था, जहां पर देवी या देवताओं की मूर्तियों को स्थापित किया जाता था। फिर गर्भगृह के जो ऊपर वाला पार्ट होता है, जैसे आप इमेजिनेशन कीजिए, जैसे अपने आसपास मंदिर देखते होंगे तो उसमें गुंबद, चोटी नुमा एक गुंबद, नीचे से गुंबद और ऊपर चोटी नुमा आकृति जो दिखाई देती है मंदिरों में, वो शिखर होता है उसका। तो वो ठीक किसके ऊपर होता है, गर्भगृह के ऊपर होता है। यानी उस चोटी के नीचे जस्ट आप जाके देखेंगे तो आपको देवी देवताओं की मूर्ति मिलेगी या शिव जी का शिवलिंग मिलेगा। तो इस तरीके की चीज़ें जो है हिंदू मंदिरों में यहाँ से निर्मित होना स्टार्ट हो गई थी। तो इसी में तो होता था आपका भीतरगांव मंदिर, ये कई बार पूछा गया है कि भीतरगांव मंदिर कहाँ पे, तो ये उत्तर प्रदेश में है। इसके अलावा महाबलीपुरम के एकाश्मिक मंदिरों का निर्माण हुआ। एकाश्मिक शब्द का मतलब क्या है समझिएगा, एकाश्मिक का मतलब क्या है, कोई एक बड़ी चट्टान है, ठीक है, जैसे मान करके ये पहाड़ है, ये कोई चट्टान है। अब इस चट्टानों में नहीं, एक तो हम जैसे मकान बनाएंगे या कोई भी इमारत बनाएंगे तो हम क्या करेंगे, ईंटों का यूज़ करेंगे, पत्थरों का यूज़ करेंगे। और उस टाइम के जो शिल्पी थे वो अब यहाँ से आप ये स्वतः अनुमान लगा सकते हैं कि कितने एक्सपर्ट लोग रहे होंगे कि ये पूरी एक चट्टान है। अब इसी चट्टान में ठोक पीट करके उन्होंने कैसे भी करके जो है एक मंदिर बना दिया, जो कि तमिलनाडु में है, महाबलीपुरम का। तो ये एकाश्मिक मंदिर इसलिए है क्योंकि इसमें एक ही चट्टान का यूज किया गया, उसी चट्टान में कलाकृति करके, उसी चट्टान में जो है अपनी शिल्प कला का उपयोग करते हुए उन्होंने जो है उस मंदिर का निर्माण किया। तो ये महाबलीपुरम का एकाश्मिक मंदिर है। एकाश्मिक मंदिर का मतलब है एक ही चट्टान से निर्मित मंदिर। ऐसे ही एक ऐहोल का दुर्गा मंदिर है, ये कर्नाटक में पड़ता है। चित्रकला में भी विकास हुआ इसी काल में, जैसे अजंता गुफाएं महाराष्ट्र में हैं, आपको पता है, अधिकांशतः बौद्ध भिक्षुओं के लिए बनाए गए विहारों के रूप में इनको देखा जाता है। यहाँ की चित्रकारी भी जो है विश्व प्रसिद्ध है, यूनेस्को की विश्व धरोहर में भी इसको शामिल किया गया है। पुस्तकों की बात करें तो बड़े बड़े अच्छे अच्छे ग्रंथ लिखे गए, जैसे सिलप्पाधिकारम, ये पूछा गया क्वेश्चन है, याद रखिएगा, ठीक है। ये तीनों के तीनों पूछे गए क्वेश्चन है, सिलप्पाधिकारम, मणि मेखलई और मेघदूत, ये तीनों के तीनों प्रीवियस ईयर में आपको मिल जाएंगे ये क्वेश्चन अगर आप ढूंढेंगे। अगर आपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लगाए होंगे तो आपको ये देखने को मिल भी गए होंगे। तो ठीक है, सिलप्पाधिकारम जो था एक तमिल महाकाव्य था, 1800 वर्ष पहले इसकी रचना हुई थी। किसने रचना की थी सिलप्पाधिकारम की? इलांगो नामक कवि ने। इलांगो नामक कवि ने सिलप्पाधिकारम नामक तमिल महाकाव्य की रचना की थी। और इसमें सिलप्पाधिकारम में किसकी कहानी है? एक व्यापारी जिसका नाम कोवलन था। कोवलन नामक व्यापारी की इसमें कहानी के बारे में बताया गया है। मणि मेखलई जो है ये सत्तनार के द्वारा लिखा गया था 1400 साल पहले, और मेघदूत इसके बारे में आपको पता ही होगा, कालिदास जी ने लिखा है इसको। पुरानी कहानियों का संकलन और संरक्षण, जैसे पुराण हैं, ठीक है, पुराण जो है इनका पुराणों का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? पुराण मतलब पुराने, प्राचीन, तो इसका शाब्दिक अर्थ है प्राचीन। विष्णु, शिव, दुर्गा, पार्वती आदि से जुड़ी हुई कहानियां, देवी देवताओं की जो पूजा करने के मेथड होते हैं, पूजा करने की विधियां होती हैं, वो पुराणों में बताई गई हैं। इनका जो लेखन किया गया है वो संस्कृत श्लोक के रूप में लेखन किया गया है। संकलन करने का श्रेय किसको जाता है? महर्षि व्यास को, व्यास ऋषि को जाता है, ठीक है। रामायण और महाभारत महाकाव्य लिखे गए। रामायण की रचना महर्षि वाल्मीकि ने करी, महाभारत की रचना महर्षि व्यास ने करी। विज्ञान की पुस्तकें लिखी गई, जैसे आर्यभट्टियम आता है। आर्यभट्टियम किसके द्वारा लिखी गई थी? आर्यभट्ट के द्वारा लिखी गई थी। ये भारतीय जो प्राचीन तकनीकी थी उसका अंदाजा आप इसी से लगा सकते हैं कि दिन रात होना किसके कारण होता है। जैसे हम ज्योग्राफी में पढ़ते हैं, दिन रात किसकी वजह से होते हैं? पृथ्वी का अपने अक्ष पर जो घूर्णन होता है, पृथ्वी अपने अक्ष, नहीं, एक तो पृथ्वी सूर्य का चक्कर लगाती है और एक पृथ्वी सूर्य का चक्कर लगाते हुए भी अपने अक्ष पर घूमती है, यानी अपने अक्ष पर पृथ्वी जो झुकी होती है, झुकाव लेते हुए सूर्य की परिक्रमा करते हुए अपने अक्ष पर भी वो घूमती रहती है। तो पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूमना दिन रात होने का संकेत देता है, मतलब दिन रात जो होते हैं वो पृथ्वी के अपने अक्ष पर घूमने के कारण होता है। ये आज से हजारों साल पहले आर्यभट्ट ने बता दिया था। ग्रहण किस तरीके से पड़ते हैं, सूर्य ग्रहण, चंद्र ग्रहण, इनके बारे में भी आर्यभट्ट ने अपनी इस पुस्तक आर्यभट्टियम में जानकारी दी थी। इसके अलावा जो वृत्त की परिधि होती है उसका मापन किस तरीके से किया जाता है, इसके बारे में भी आर्यभट्ट की पुस्तक आर्यभट्टियम में जानकारी मिलती है। अब सबसे लास्ट वाला सेशन आता है आपका अन्यत्र। जिस टाइम पर भारतीय उपमहाद्वीप में ये सारे काम हो रहे थे, उस टाइम पर चाइना में कागज का आविष्कार हो चुका था। लगभग आज से 1900 साल पहले चाइना में कागज का आविष्कार हो चुका था और कागज का आविष्कार लून नामक व्यक्ति के द्वारा किया गया था। लून नामक व्यक्ति के द्वारा किया गया था। लगभग 1400 साल पहले ये चीन से कोरिया तक पहुंचा, 1800 साल पहले ये बगदाद में पहुंचा। और आपसे अगर पूछा जाए कि भारतीय उपमहाद्वीप में कागज का आगमन कहाँ से हुआ, तो भारतीय उपमहाद्वीप में कागज का आगमन हुआ था बगदाद से, ठीक है, जो वर्तमान में इराक की राजधानी है। बगदाद से जो है भारतीय उपमहाद्वीप में कागज का आगमन हुआ था। तो ये हो गया आज का सेशन। आशा करता हूँ आज का सेशन आपको पसंद आया होगा। आज आपको काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण जानकारी इस सेशन से मिली होगी। तो इसी तरीके से इस चैनल के साथ में जुड़े रहना है, ज़रूरतमंदों तक इस वीडियो को शेयर करते रहना है और अपने यूपीपीसीएस 2024 के लिए जो भी चीज़ें आपको चाहिए, जो भी सब्जेक्ट आपको कंप्लीट करनी है, वो सारी की सारी सब्जेक्ट आपको इस चैनल के माध्यम से लगातार मिलती रहेगी। तो मिलते हैं आपसे फिर एक नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।